हेलो हाटी फेमिली वेल्कम बेक टो हाटी लाइट ब्लॉक्स ये संडे सुभर के लिए मैं ब्रिक्फास्ट बना रही हूं आलू पराथा और देखें पूरी की तरह कैसे फूली फूली से बन गई है थोड़ा से थंड़ा मौसम हुआ नहीं कि घी जमना सुरू हो जाता है आलू पराथा घी से से के तो बहुत टेस्टी लगता है यहां में आलू मेथी पराथा बना रही हूं इसकी रेसिपी जरूर सेयार करूंगी कुछ हेवी ब्रेकफास्ट करने का जब अगर मन करें तो उसके बाद चाय तो बनती ही है वैसे तुम मुझे चाय पीना मना है पर कभी कभी ऐसा हेवी ब्रेकफास्ट हो तो थोड़ी से अद्रप वाली चाय बारिस की मौसम में बहुत अच्छा लगता है तो बस ब्रेकफा जाता है अकप उठाने के लिए यहां में एक बॉल करें हो आज हम लंच में बनाएंगे एक टमाटो करें यह हम तीनों को पसंद है और मुझे लगता है टमाटो एक सारे लोगों को बहुत पसंद आता है यहां में थोड़ से अद्रप लसं प्याज हरी मिर्च और दो से ती मिडियम साइज के टमाटो से ले लोगी टमाटो बहुत चाहिए हमें तो एक बाउल फूल करके हमें टमाटो चब करके लेने हैं यहां राइस भी बना रही हूं बॉल राइस दाल और एक टमाटो करी बहुत अच्छा लगता है और देखिए खाना बनाते बनाते देख रहे हूं अभी धूप है तो थोड़ी देर में ही छाम भी आ जाती है मौसन बहुत अच्छा बना है यहां मैंने तीन टेबल स्पून रिफाइंड ओयल में आप कोई भी ओयल ले सकते हैं मस्टर्ड ओयल में भी अच्छा लगता है थोड़ा सा मस्टर्ड सीड थोड़ी सी क्यूमिन सीड एक सुखी मीर्च डाल कर तड़का दिया और चौप्ट ओनियम और जिंजर कार्लिक क्रस्ट डाल कर इसे में ब्राउन होने तक खुब अच्छे से फोन लोगी और उसके बाद चौप्ट टोमटो डाल की मिक्स कर लेंगे उसके बाद हम सॉल्ट रेडचिली पाऊडर टरमरीक पाऊडर और व्न टेबल स्कून मीट मसाला डालेंगे अगर मीट मसाला नहीं है तो आपकर मसाला ले सकते हैं और देखिए मैंने खाइपेक्स को इस तरह से हाफ कर लिया और एक एक को मैंने बड़े टुकडों में कट करके ले लिया टमाटो से ओल से पारेट हो जाए तभी हमको एकस डाल ले है पर उससे पह टमाटोस में मिक्स कर दें और एकस डालने के बाद आपको ज्यादा इसे मिलाना नहीं है एक दो बार हलके हाथों से मिला ले और बस उसके बाद आज पूरी तरह से कम करके यानि सिंपर 5 मिनिट के लिए इसे पका लिए और लेजे तैयार है सिंपल इजी एंड टेस्टी ट गर्मा गरम राइस या चपाती के साथ अंजय करें खाने में बहुत तीस्टी बनता है और चटपटा स्वाध होता है थोड़ा सा खटा थोड़ा सा तीखा लेजी बहरिस पी शुरू हो गए धूप छाओं वाला मोसम समर में भी बना ही रहता है इस पार साइध धूप हमें कम ही मिले देखते ही देखते फिर थंडा मोसम आ जाता है चलिए बारिस का भी मज़े लिया जाए यहां में ब्रेट स्टिक्स बना रही हूं जो की बच्चों को बहुत पसंद है और इसे आप चाई कॉफी के साथ भी इंजय कर सकते हैं इसके लिए मैंने फाइट ब्रेड आप ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं उससे इस तरह से स्टिक्स की तरह कट करते रह और एकतर् लो फ्लेम में इसे हमें बटर के साथ इस तरह से थोड़ा सा सेख लेना है पूरा कुर्कुरा होने तक हमें इसे उलट पलट के सेकते रहना है अगर जरूरत हो तो आप थोड़ा और बटर भी दे सकते हैं पूरा ब्राउन ब्राउन करके इसको फ्राय कर ले और उसके बाद इसमें बस थोड़ असे चाट पावडर और थोड़ इसी मिर्च पावडर डालकर सौर्फ करें देखें कुछ इस तरह से थोड़ा से चाट पावडर और मिर्च पावडर पस इतने में ही इतना अच्छा लगता है कि बच्छे मांग मांग के खाते हैं और ये सुन दर्शा पाम ट्री हमें गिफ्ट में मिला है प्रेंस ने दिया है ये न्यू एडिशन है हमारे गार्डेन का जी हाँ छोटा सा ही कंटेनर में थोड़ा सा ही मैंने लगाया है पर इन्हें भी देखना मुझे बहुत पसंद है और यह हमारा रोज प्लांट देखते ही कैसा चलता है पर जो भी फ्लावर्स इन में थे वो धीरे-धीरे खिलने लगे ह और नीचे थोड़ से धन्या के बीच थे वो भी ग्रो करने लगे हैं इविनिंग का यह मेरा बेस्ट टाइम होता है अब देखिए डिनर करके हम जैसे ही सोने के लिए निकले तो पाटा बंद करने से पहले इतना खुब्सुरत सा मुझे नचारा देखने को मिला मौसम खुष्णुमा हो गया है गर्नी बिल्कुल नहीं है अगर आपको मेरे वीडियो देखना पसंद है तो फिर प्लीज लाइक, सेयर, कमेंट इंड सब्सक्राइब करना ना भोले थैंक यू सो मुझ पर वाचिंग हाटी लाइक प्लोक्स थैंक यू